Hello friends, today's our topic is class five का जो आपका जीके का चैप्टर है, thirty number chapter, thirty three sorry thirty three number जो चैप्टर है Deficiency Diseases, वो करने जा रहे हैं। तो Deficiency Diseases होती क्या है? Deficiency Diseases, डेफिशिएंसी होता है कमी, तो किसी की कमी से होने वाले जो डिजीजेस होते हैं, और नॉर्मली कमी किसकी है तो वो है आपकी विटामिन्स जो है उनकी और मिनरल्स जो है उनकी कमी से। तो बात कर रहे हैं Deficiency Diseases. A balance diet is extremely important for good health of a person. जो बैलेंस डाइट होती है वो एक पर्सन की गुड हेल्थ के लिए क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, extremely important. A part of carbohydrate and proteins, apart from carbohydrate and protein, our diet must contain vitamins and minerals in adequate amount. हमारा जो डाइट है उसमें कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन जो है वो तो होते ही हैं, लेकिन साथ में आपका जो विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, ये भी एक एडिक्वेट, एक संतुलित अनुपात में इनका होना जो है वो भी ज़रूरी होता है। Inadequate intake of vitamins and minerals results deficiency diseases. अगर आपके पास आपकी बॉडी को जो है वो आपका विटामिन्स एंड मिनरल्स अगर सही मात्रा में नहीं मिल रहे हैं तो it causes Deficiency Diseases. इससे क्या हो जाती हैं, Deficiency Diseases जो हैं वो हो जाती हैं। Match the vitamins and minerals with the related deficiency diseases. तो हमारा ये जो थर्टीन थ्री नंबर चैप्टर है इसमें हम विटामिन्स और मिनरल्स को किसके साथ मैच करेंगे, उनकी डेफिशिएंसी से होने वाली जो डिजीजेस हैं उनके साथ मैच करेंगे। नंबर वन जो हमारी डेफिशिएंसी डिजीज़ है वो कौन सी है, तो नंबर वन जो है वो है आपकी विटामिन ए। जो विटामिन ए है अगर उसकी कमी हो जाती है, उसकी डेफिशिएंसी हो जाती है, तो उससे हो जाता है नाइट ब्लाइंडनेस। नाइट ब्लाइंडनेस का मतलब रात को नहीं दिखना। इसका मतलब है कि या तो डार्क में, अंधेरे में दिखेगा बट कम दिखेगा, या नहीं दिखाई देगा। तो नाइट ब्लाइंडनेस या तो डिम लाइट है या फिर बिल्कुल डार्क है, तो उसमें अगर नहीं दिख रहा है या कम दिख रहा है तो वो विटामिन ए जो है उसकी डेफिशिएंसी से हो रहा है। तो फर्स्ट विटामिन ए जो है उसकी डेफिशिएंसी से कौन सा हो रहा है, night blindness, night blindness. Second पे चलते हैं vitamin B one. Vitamin B जो है, बी वन जो है उससे होता है आपका बेरी बेरी, बी से विटामिन बी एंड बी से ही बेरी बेरी। फिर आता है vitamin B two. Vitamin B two जो है उससे क्या होगा, उससे जो ग्रोथ है ना वो रिटार्टेड हो जाती है, मीन्स ग्रोथ जो है वो थोड़ी स्लो हो जाएगी। एंड बैड स्किन, स्किन जो है वो भी आपकी थोड़ी सी, अ, स्किन जो है वो आपकी, अ, बैड, अ, मीन्स, अ, ये जो है वो मतलब इसमें कोई ग्लो वगैरह जो है वो नहीं रहेगा। तो ये हो गया आपका vitamin B two. Vitamin B two से क्या होता है, तो एक तो ग्रोथ जो है वो हो जाती है slow, this is retarded growth and bad skin. फिर आता है आपका विटामिन सी। सी जो है उसकी डेफिशिएंसी से होता है स्कर्वी, और इसमें आपके नॉर्मली ब्लीडिंग गम्स, जो गम्स होते हैं उनमें से ब्लीडिंग जो ब्लड है वो निकलता है। This is vitamin C जो है उसकी डेफिशिएंसी से हो रहा है स्कर्वी, विटामिन सी से हो रहा है स्कर्वी। Then आता है विटामिन डी। विटामिन डी जो है उससे होगा रिकेट्स, इससे हड्डियाँ जो हैं वो नॉर्मली पैरों की जो हड्डियाँ हैं वो तिरछी मुड़ जाती हैं। तो विटामिन डी जो है वो आपका इसकी डेफिशिएंसी से हो रहा है रिकेट्स। फिर आता है विटामिन ई। विटामिन ई जो है इससे क्या हो रहा है, विटामिन ई की डेफिशिएंसी हो रहा है muscle weakness and nerve pain. जो मसल्स हैं वो वीक हो जाती हैं, हैंड एंड लेग की जो मसल्स होती हैं वीक हो जाती हैं, और जो नर्व पेन्स हैं, नर्व जो है उनमें पेन होता है, और विज़न जो है वो भी इसमें थोड़ा जो है वो आ, कम हो जाता है। फिर आता है आपका विटामिन के। विटामिन के जो है अगर अगर उसकी डेफिशिएंसी हो जाएगी तो ब्लीडिंग जो है वो बहुत ज़्यादा होएगी ड्यू टू इंजरी। अगर कहीं चोट लग गई है तो ब्लीडिंग जो है वो बहुत ज़्यादा excessive bleeding due to injury. अगर इंजरी हो गई है, कहीं चोट लग गई है तो उसे कैसी ब्लीडिंग होगी, एक्सेसिव ब्लीडिंग होएगी। नॉर्मली जो ब्लीडिंग होती है वो नहीं, उससे भी ज़्यादा होती है अगर बॉडी में विटामिन के जो है उसकी डेफिशिएंसी है तो। नेक्स्ट आता है आयरन। आयरन जो है उसकी डेफिशिएंसी से एनीमिया हो जाता है, और एनीमिया में एक्चुअल में होता है क्या, हमारे ब्लड में जो आरबीसीज होते हैं ना उनकी जो नंबर है वो कम हो जाता है और जो ऑक्सीजन को ले जाने का काम करते हैं। तो ध्यान रखिएगा आयरन, आयरन जो है उसकी कमी से जो है हमारे बॉडी में हो जाता है एनीमिया। उसके बाद आता है कैल्शियम। कैल्शियम की कमी नॉर्मली ध्यान रखिएगा कैल्शियम जो है उसकी डेफिशिएंसी, इसका इफेक्ट होगा बोन्स पे और किस पे होगा, टीथ पे, because हमारे टीथ और बोन उनका मेजर पार्ट जो है वो कैल्शियम है। तो अगर कैल्शियम की डेफिशिएंसी की बात करें तो बैड टीथ एंड बोन जो है वो इसका आ, ओके। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो आपका आता है फॉस्फोरस। टेन नंबर पे जो है वो क्या है, फॉस्फोरस है। डेफिशिएंसी ऑफ फॉस्फोरस से क्या हो जाएगा, low aptitude, it is not aptitude, ये जो है वो एप्टीट्यूड नहीं है, ये क्या है आपका, ये है this is appetite. ये एपेटाइट जो है वो है, एपेटाइट जो है उसकी स्पेलिंग है A double P E T I T E appetite. Appetite का मतलब होता है भूख जो है वो कम लगना। तो अगर हम लोग फॉस्फोरस की डेफिशिएंसी की बात करें तो इसमें लो एपेटाइट हो जाता है एंड लो एपेटाइट मीन्स है भूख कम लगेगी एंड सेम रिटार्डेड ग्रोथ यानी ग्रोथ जो है वो स्लो हो जाती है। तो फॉस्फोरस जो है उसकी डेफिशिएंसी से क्या हो रहा है, low low appetite and retarded growth. तो ये हो रहा है आपके due to deficiency of phosphorus. इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो आपका आता है iodine and lack of iodine. जो आयोडीन होता है उसकी जो uh, कमी हो जाएगी, डेफिशिएंसी हो जाएगी, तो उससे एक तो हो जाता है गॉइटर, जैसे हिंदी में घेंगा कहते हैं, गले के पास में बड़ी सी गांठ टाइप जो है वो फूल जाती है, जो गला है ना वो फूल सा जाता है, सूज सा जाता है। तो आयोडीन जो है उसकी डेफिशिएंसी से होता है गॉइटर। और इसके अलावा एनलार्ज थायराइड ग्लैंड, गले में आपकी ग्लैंड होती है थायराइड जो कि थोड़ी सी बड़ी हो जाती है, स्वेलन हो जाता है। तो आयोडीन जो है उसकी डेफिशिएंसी से होता है गॉइटर और होता है एनलार्ज थायराइड ग्लैंड। इसके बाद आता है कॉपर। कॉपर जो है उसकी डेफिशिएंसी से क्या होगा, ब्रिटल बोन्स, बोन्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाएंगी, एक्सेसिव ब्लीडिंग। तो ध्यान रखिएगा ये जो ब्लीडिंग एक्सेसिव हो रही है वो हमारे विटामिन के से भी हो रही थी और ये कह रहे हैं कि कॉपर जो है उससे भी आपके एक्सेसिव ब्लीडिंग जो है वो होती है इससे। लेकिन ध्यान रखिएगा ड्यू टू इंजरी अगर आपसे पूछते हैं excessive bleeding due to injury, तो हम लोग जो है उसमें विटामिन के भरेंगे और एक्सेसिव ब्लीडिंग है प्लस ब्रिटल बोन्स दोनों अगर आते हैं तो आपका आता है कॉपर। तो ये जो है वो आपका था चैप्टर, ये आपका जो है वो चैप्टर क्या था, ये था chapter thirty three deficiency diseases. Video कैसा लगा है प्लीज़ बताइएगा, अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.